Everyone, welcome back to the channel. तो अभी तक हमने इस चैप्टर में पढ़ लिया है कि management, उसके फीचर्स, उसका ऑब्जेक्टिव, उसके Nature के बारे में। अब हम बात करने वाले हैं लेवल्स ऑफ management के बारे में। बेसिकली तीन टाइप के लेवल होते हैं, टॉप लेवल, मिडिल लेवल और लोअर लेवल। इनके जो जो नाम रहते हैं वो भी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और ये वीडियो नंबर 4 है। आपको क्या करना है, आपका सिर्फ एक काम है, होमवर्क टाइम से करना है। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को शेयर कर दो। तो आज की वीडियो हम कर लेते हैं start. So let get started. Levels of management. तो बेसिकली हमारे पास लेवल्स ऑफ management में तीन लेवल्स हैं, that is top level, middle level और लोअर लेवल। तो पहले हम बात करेंगे टॉप लेवल की, फिर बात करेंगे मिडिल लेवल की, देन आफ्टर लोअर लेवल। पर उससे पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा जो 1 मार्क के क्वेश्चन में भी आ जाती है कि जो अथॉरिटी होती है, जो अथॉरिटी होती है मतलब जो पावर होती है वो कहाँ से फ्लो करती है। तो जो अथॉरिटी है वो फ्लो करती है टॉप लेवल से मिडिल लेवल तक, मतलब टॉप लेवल फिर middle level then after lower level. तो जो अथॉरिटी है वो फ्लो करेगी टॉप से लोअर तक। और जो अकाउंटेबिलिटी है, जवाबदेही, जो अकाउंटेबिलिटी है, अकाउंटेबिलिटी फ्लो करती है लोअर लेवल से टॉप लेवल तक। जवाबदेही कहाँ से चलती है? लोअर लेवल से लेकर टॉप लेवल तक। तो ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि अथॉरिटी फ्लोज फ्रॉम, तो आपको बोलना है टॉप टू बॉटम या टॉप टू लोअर। और अगर हम बोले कि जो हमारी अकाउंटेबिलिटी है, जवाबदेही है, वो फॉलो होती है लोअर लेवल से टॉप लेवल तक। अब हम स्टार्ट करते हैं लोअर लेवल के मीनिंग के साथ, lower level sorry top level के साथ। तो जो टॉप लेवल है उसमें पहली बात तो जो मेंबर्स रहेंगे वो रहेंगे BOD, CEO, CFO, president, vice president, general manager और चेयरमैन। अब सर बीओडी क्या है? That is board of directors, chief executive officer, chief financial officer. ठीक है, ये चीफ नहीं है, चीफ है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि ये टॉप लेवल का काम क्या रहता है। तो जो टॉप लेवल ऑफ management होता है वो क्या करता है, सेटिंग अप ऑफ ऑब्जेक्टिव। जो भी हमको काम करना है तो उसका ऑब्जेक्टिव या एक टारगेट सेट करता है। ठीक है, वो उसके बाद फ्रेमिंग प्लान्स एंड पॉलिसी, उसके रिगार्डिंग जो भी हमने एक ऑब्जेक्टिव सेट किया है उसके रिगार्डिंग जो भी प्लान्स है, पॉलिसी है, उनको बनाता है। ठीक है, असेंबल रिसोर्सेज। अब जो भी हमने प्लान ऑब्जेक्टिव सब कर लिया है, एक ऑब्जेक्टिव सेट कर लिया है, तो उसके लिए जो रॉ मटेरियल है या जो भी रिसोर्सेज लगेंगी उसको असेंबल करता है। अब हम बात कर लेते हैं Responsible for welfare and survival of the organisation. यही लोग जो है अपनी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके वेलफेयर के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए या उसके सर्वाइवल के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। ठीक है, अब ये लोग कहाँ कनेक्ट रहते हैं? They are connected with government officials and outside world. For example देखो, ये लोग कनेक्ट रहते हैं गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के साथ, ताकि अगर कोई गवर्नमेंट की पॉलिसी में चेंज आता है तो उसके हिसाब से ये लोग चेंजेस कर सकें, या आउटसाइड वर्ल्ड, जैसे मान लीजिए अगर कोई टेक्नोलॉजी में चेंज आया है तो उसके हिसाब से अपनी मेथड को चेंज करना या अपने मटेरियल या अपना ऑब्जेक्टिव चेंज करना, इसलिए ये लोग कनेक्ट रहते हैं गवर्नमेंट ऑफिशियल और आउटसाइड वर्ल्ड के साथ। ठीक है, अब इसको मैं याद करने के लिए एक मैं सिंपल सी बात बता दूँ। अब अगर हम कहीं पूछे टॉप लेवल, तो टॉप लेवल में होती है हाई प्लानिंग, प्लानिंग भी हाई लेवल होती है, अथॉरिटी पावर भी ज्यादा रहता है, हाई पावर रहता है, arrangement of resources, they are responsible for arrangement of resources. अब हमने बात कर ली है टॉप लेवल की, अब हम बात करेंगे मिडिल लेवल की। तो सर मिडिल लेवल अब क्या होता है? तो मिडिल लेवल में आते हैं हमारे manager level, like purchase manager, sales manager, marketing manager, अलग-अलग टाइप्स के जितने भी मैनेजर है वो आते हैं मिडिल लेवल में। डिपार्टमेंट हेड्स आते हैं, लाइक परचेज डिपार्टमेंट का हेड, सेल्स डिपार्टमेंट का हेड, जो डिविजनल हेड होते हैं या प्लांट सुपरिटेंडेंट होते हैं, वो लोग आते हैं हमारे मिडिल लेवल पे। तो सर अब मिडिल लेवल का काम क्या है? ये जो टॉप लेवल ने प्लान्स एंड पॉलिसी बनाई है इसको ट्रांसफर करना किसको, लोअर लेवल को। ठीक है, मतलब ये जो भी प्लान्स पॉलिसी है ये लोग क्या करते हैं, जो टॉप लेवल ने बनाई है उसको ट्रांसफर कर देते हैं लोअर लेवल के साथ। अब सर इनका और भी काम होंगे, तो ये लोग ऑर्गेनाइजिंग करते हैं डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज, जो भी डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज होती हैं उसको ये लोग ऑर्गेनाइज करते हैं। सर फिर और क्या करते हैं, they are motivating employees to perform with their best ability. ये क्या करते हैं, जितने भी एम्प्लॉयज हैं उनको मोटिवेट करते हैं कि वो अपना जो भी काम है या जो भी वर्क हो वो उनकी एबिलिटी से भी अच्छा करे, मतलब जितना वो कर सकते हैं उससे भी और अच्छा करे। ठीक है, दे आर लिंकिंग पिन। देखो टॉप लेवल और लोअर लेवल के बीच में जो है लिंकिंग पिन, जो एक दूसरे को जोड़े रखता है, they are called middle level. ठीक है, मिडिल लेवल ही है linking pin between lower and top. अब हम बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की, cooperate with other department for smooth functioning. देखो ये मिडिल लेवल है, ये लिंकिंग पिन है, तो ये क्या करता है, कॉपरेट करता है अदर डिपार्टमेंट्स के साथ, जो इसकी स्मूथ फंक्शनिंग, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी स्मूथ फंक्शनिंग के लिए। अगला पॉइंट आता है they involve in recruitment process. जो भी रिक्रूटमेंट है, लाइक जो भी टारगेट सेट किया है उसके हिसाब से जो भी एम्प्लॉइज को हमको रिक्रूट करना है, ये रिक्रूटमेंट प्रोसेस में इन्वॉल्व रहते हैं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं लोअर लेवल। लोअर लेवल के और भी नाम होते हैं, जैसे कि ऑपरेशनल लेवल, सुपरवाइजरी लेवल।
अब हम बात कर लेते हैं लोअर लेवल, सुपरवाइजरी लेवल या फिर ऑपरेशनल लेवल। ठीक है, इसको तीनों नाम से जाना जाता है। और इसकी केस स्टडी इस चैप्टर, इस टॉपिक की केस स्टडी कुछ इस टाइप से आती है कि मिस्टर ए है, वो कहीं कंपनी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, तो बताओ वो कौन से लेवल ऑफ management पे, तो आपको बताना पड़ेगा टॉप लेवल। पहला क्वेश्चन यही रहता है कि कौन से लेवल पे, इसलिए हम पहले इसको डिफाइन कर चुके हैं कि कौन कौन से लेवल पे। ठीक है, अब हम पहले बात कर लेते हैं लोअर लेवल की, देन आफ्टर हम आगे बात करेंगे। लोअर लेवल, लोअर लेवल पे आते हैं foreman, <coughs> sorry, clerk, section officers, sub department, supervisor, executive etcetera. ठीक है, ये लोग आते हैं हमारे लोअर लेवल पे। अब सर ये लोग क्या करते हैं, तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग करते हैं represent problem and grievance of worker. जो भी वर्कर्स की प्रॉब्लम है ये उसको रिप्रेजेंट करते हैं किसको, मिडिल लेवल को, और मिडिल लेवल करता है फिर टॉप लेवल को। तो क्या करते हैं ये लोग, जो भी प्रॉब्लम वर्कर्स को आती है उसको रिप्रेजेंट करते हैं मिडिल लेवल और टॉप लेवल के सामने। फिर क्या करते हैं ये लोग, मेंटेन हेल्दी वर्किंग कंडीशन। ये क्या करते हैं, जो भी वर्कर्स है उनको एक हेल्दी वर्किंग कंडीशन देते हैं ताकि वो अपना काम अच्छे से कर सकें। लोअर लेवल का अगला पॉइंट है help middle level in recruitment process. अब क्या है, जो भी, अ, लोअर लेवल है वो अल्टीमेटली वर्कर्स या उनके एम्प्लॉयज के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड रहते हैं, इसलिए वो मिडिल लेवल को हेल्प करते हैं काय में, रिक्रूटमेंट प्रोसेस में। अब अगला पॉइंट आता है responsible for boosting morale of employees. Like sometime workers का मोराल डाउन हो जाता है या समटाइम कुछ हो जाता है, कोई भी एक, अ, छोटे से पॉइंट को लेके भी अगर कंफ्लिक्ट हो जाता है या उनका मोराल डाउन हो जाता है, तो ये क्या करते हैं, उनके मोराल को बूस्ट करते हैं कि वो और अच्छे से काम कर सके। They interact with actual workforce. ये इंटरेक्ट करते हैं एक्चुअल वर्कफोर्स, मतलब वर्कर्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं ताकि वो काम अच्छे से कर सकें, और अल्टीमेटली ये काम है लोअर लेवल का कि जो वर्कफोर्स है उसके साथ इंटरेक्ट कर सके। दे पासेस इंस्ट्रक्शन, जो भी instruction top level middle level से आए हैं ये उसको फर्दर आगे वर्कर्स एम्प्लॉयज के पास पास करते हैं। They are connected with employees, ये एम्प्लॉयज और वर्कर के साथ कनेक्टेड रहते हैं। आई होप गाइज ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। ये टॉपिक हमने बहुत अच्छे से समझा है और आपको जैसा मैंने प्रॉमिस किया था शॉर्ट वीडियोस में मैं सब कुछ क्लियर कर रहा हूँ। भले इसकी छह वीडियो बन जाए इस चैप्टर की, चाहे सात बन जाए, हम शॉर्ट वीडियोस में जल्दी जल्दी खत्म करेंगे, नहीं तो एक दिन में दो वीडियो अपलोड कर देंगे, पर इसको कंप्लीट करेंगे। स्टिल कोई डाउट आता है तो let me know in comment section. अभी तक इंस्टा को फॉलो, Instagram पे फॉलो नहीं किया तो Instagram पे फॉलो कर लो, और अगर वहां नहीं कर रहे हो तो telegram channel तो ज्वाइन कर ही लो, क्योंकि वहीं तुमको इस सब की लेटेस्ट अपडेट, होमवर्क और बहुत सारी चीजें इस चैनल पे आने वाली है, तो उसकी अपडेट वहीं मिलेगी। Till then guys, keep working hard and make your parents proud. Thanks a lot.